महत्वपूर्ण मुद्दे पे आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि सर महंगाई बढ़ती ही जा रही है, कुछ तो रहम कीजिए। अगर खाने का अधिकार दिया है तो खरीद के पकाने का भी अधिकार दीजिए।
वाह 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 वाह
ये तो आप लोगों के दिन रात काम करने की सफलता है कि अब विकास का पता भी बढ़ती कीमतों से चलता है।
आह, क्या बात है।
कल उस दिन पचास रुपए का विकास हुआ, उससे पहले फिर दस रुपए का विकास हुआ, तो उससे पता चलता है। और, और एक विशेष निवेदन आपसे ये है, आप लोग लगातार काम करते हैं, विशेष निवेदन ये है कि विकास बहुत स्पीड से हो रहा है, इसकी गति थोड़ी मंद कर दीजिए।
अच्छा।
कसम से हम सब मिलकर देश को आगे बढ़ाएंगे, आप लोग ये बीस-बीस घंटे काम करना बंद कर दीजिए,
बहुत अच्छे विनीत, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बंद कर दीजिए। और नहीं तो मैं एक बात बता देता हूं,
बढ़ाने में, महंगाई बढ़ाने में बीस बीस घंटे जो काम करते हैं।
नहीं मैं आपको बता देता हूं, वैसे इन लोगों की जानकारी के लिए, आ, वो कोविड के दौरान आपको एक कॉलर ट्यून सुनने को मिलती थी, है ना? तो मैं कंटेंट बता देता हूं, आप लोग एक कॉलर ट्यून बनवा लीजिए और उसी हिसाब से फोन में बनवा दीजिए।
हाँ, स्वागत विनीत, स्वागत।
क्या, क्या होगा वो कॉलर ट्यून सुनना साहब। नमस्कार, महंगाई से इस समय पूरा देश लड़ रहा है,
बहुत अच्छे।
हर आदमी इसका सामना बहादुरी से कर रहा है। इसका सामना करने के लिए आपको कहीं जाना नहीं है, बस महंगे पेट्रोल, डीजल, गैस के दाम से घबराना नहीं है।
बहुत अच्छे विनीत, बहुत बढ़िया,
बस महंगे पेट्रोल, डीजल, गैस के दाम से घबराना नहीं है। परेशान होकर मत फोड़ें अपना माथा, इसका भी वही बचाव है जो कोविड का था।
अच्छा है भैया।
इसका भी वही बचाव है जो कोविड का था। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, सरकार को आपकी बहुत फिक्र है, इसलिए हर तरफ बस विकास का ही जिक्र है।
बहुत अच्छे विनीत,
इसलिए हर तरफ बस विकास का ही जिक्र है। महंगाई एक गंभीर समस्या है, इससे बचें। हो सके तो खाना एक टाइम ही खाएं, हो सके तो खाना एक टाइम ही खाएं, कपड़े फटे पुराने पहने और कहीं भी पैदल ही जाएं, कहीं भी पैदल ही जाएं। भारी वजन वाले सामान अपने सिर पर धरें, ईंधन वाले वाहनों का प्रयोग बिल्कुल न करें।
अच्छा है।
ईंधन और अंतिम पंक्ति दे रहा हूं, ईंधन वाले वाहनों का प्रयोग बिल्कुल न करें। इस समस्या को प्यार से झेलें, तकरार से नहीं। ध्यान रहे, हमें महंगाई से लड़ना है, सरकार से नहीं।
बहुत अच्छे।
भाई कविता की कविता की प्रशंसा है कविता की
बहुत अच्छे।
दे, देखो
प्रशंसा है आंकड़ों की
बहुत अच्छे।
देखो विनीत <clears throat> देखो विनीत भाई।
नहीं।
मुझे मुझे लगता है आज तक इतनी अच्छी कविता किसी ने नहीं लिखी हुई। कम से कम आपने जनता की बात तो की, महंगाई की बात तो की, वरना तो देखिए जो लोग बैठे हैं।
अरे
अब ले लो।
भाई ने कहा कि पचास रुपए का विकास हुआ है। तो जब हमारे साहब ने पहले ही कह दिया कि आपदा को अवसर में बदलो तो सिलेंडर ने भी आपदा को अवसर में बदल लिया। और क्या सिलेंडर को विकास करने का हक नहीं है क्या? हक नहीं है उसे? सिलेंडर का भी हक है विकास करने का। वो बचपन से ढाई फीट का ही है। उसकी हाइट नहीं बढ़ रही, रेट तो बढ़ने दो। अभी बीजेपी ने सबका साथ सबका विकास योजना के अंतर्गत महाराष्ट्र में सरकार बना ली। ठीक है जी? लेकिन इसमें गलती संजय राउत की है, क्योंकि धृतराष्ट्र हो चाहे महाराष्ट्र, गलती संजय ही करता है। गलती संजय ही करता है, वो सब कुछ देखता है। महाभारत का भी संजय कहता था कि धृतराष्ट्र जी अभी तो एक गया, निन्यानवे बचे हुए। अभी तो एक गया, निन्यानवे बचे हुए। ऐसे ही महाराष्ट्र वाला संजय ठाकरे जी को बता रहा था, अभी तो एक गया, बहुत सारे बचे हुए। फिर बोले अभी तो छह सात गए, गद्दी बची रहेगी, चिंता ना करो। जब सारे चले गए तो ठाकरे जी ने कहा यार संजय आप तो कह रहे थे कि गद्दी बची रहेगी। बोला मैं अपनी की बात कर रहा था,
बहुत अच्छे।
आप अपनी देखो। और उद्धव ठाकरे जी अपनी बात के पक्के हैं। जब आज से ढाई साल पहले महाराष्ट्र में चुनाव हुआ था तो बीजेपी ने उन्हें ऑफर करा था कि भाई ढाई साल शिवसेना का सीएम रह लेगा, ढाई साल हमारा रह लेगा। उन्होंने कहा नहीं, पांच साल सीएम रहेगा तो शिवसेना का रहेगा। बंदे ने अपनी कुर्सी गिरवा दी, पर सीएम पांच साल शिवसेना का ही रहेगा।
बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। बिल्कुल बिल्कुल।
अपनी कुर्सी त्याग दी। और शिवसेना के विधायक जैसे ही महाराष्ट्र से गायब होने लगे ना, उद्धव जी के इतना डर बैठ गया कि वो सुबह सुबह उठ के आदित्य ठाकरे को चेक करते थे सबसे पहले।
अरे अच्छा है भाई, अच्छा है, बढ़िया ये।
बोला है या निकल लिया? तो आदित्य ने कहा पापा आप मुझे बहुत प्यार करते हैं ना, इसीलिए सुबह सुबह उठ के मेरी सूरत देखते हैं ना। बोले नहीं, मैं ये देखता हूं कहीं तो सूरत ना निकल लिया हो।
भाई वाह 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 वाह।
बहुत अच्छे।
अच्छा आलोक जी, आपके लिए खास कांग्रेस के लिए, महाराष्ट्र में शिंदे जी ने फ्लोर टेस्ट पास करा तो वहां 21 विधायक उपस्थित नहीं थे।
बढ़िया बढ़िया।
उन 21 विधायकों में से 9 विधायक कांग्रेस के थे जो गायब थे। यानी कि कांग्रेस के 9 विधायक उस दिन गायब थे। कांग्रेसियों की टाइमिंग ही खराब है, इन्हें यही नहीं पता होता गायब कब होना और किसके साथ होना। भाई गायब ही होना तो शिंदे जी के साथ पहले होते ना, कुछ फायदा तो मिलता।
वाह वाह वाह।
आपका बोल रहा है काम, आपका बोल रहा है काम। अरे जो जो चीज जरूरत की है सबके बढ़ गए दाम।
आए हाय
आपका बोल रहा है काम, आपका बोल रहा है काम।
कि डीजल व पेट्रोल का चुकाएं कैसे मोल, डीजल व पेट्रोल का चुकाएं कैसे मोल, रसोई की गैस का भी रेट बड़ा हाई है।
हाँ। हाँ।
डीजल व पेट्रोल का चुकाएं कैसे मोल, रसोई की गैस का भी रेट बड़ा हाई है। और तेल नून चीनी आटा दाल का सुना जो भाव, रात भर सोच सोच नींद नहीं आई है, रात भर सोच सोच नींद नहीं आई है। और अस्सी के टमाटर हुए कैसे खरीद पाता, ये मेरी विकास गाथा है कि अस्सी के टमाटर हुए कैसे खरीद पाता, बीवी की बीवी को टमाटरों की फोटो ही दिखाई है। अस्सी के टमाटर हुए कैसे खरीद पाता, बीवी को टमाटरों की फोटो ही दिखाई है। और चर्चा हुई तो भाजपाई मित्र बोल पड़ा, महंगाई नहीं है ये कड़वी दवाई है, महंगाई नहीं है ये कड़वी दवाई है।
बहुत सही है, बिल्कुल सही बात है। अन्य देशों में बहुत महंगाई है।
और, और आपके लिए कि रोजगार मांगा तो, रोजगार मांगा तो थमा दिया कच्चा बादाम, आपका आपका बोल रहा है काम, आपका बोल रहा है काम।
आए आए। बहुत अच्छे।
जो जो चीज जरूरत की है सबके बढ़ गए दाम, आपका बोल रहा है काम। अंतिम पंक्तियां सुनिए कि झेल नहीं पा रही है खर्चे हमारी जेब, आम आदमी की बात है कि झेल नहीं पा रही है खर्चे हमारी जेब, बिजली के बिल के बराबर कमाई है। झेल नहीं पा रही है खर्चे हमारी जेब, बिजली के बिल के बराबर कमाई है। और टीवी बेचकर दूध का किया हिसाब, और फ्रिज बेचकर फीस बच्चों की चुकाई है। टीवी बेचकर किया दूध का हिसाब, और फ्रिज बेचकर फीस बच्चों की चुकाई है। और कार बेचकर बाइक में भरवाया तेल,
कार थी नहीं इसके पास, कार है ही नहीं इसके पास, झूठ बोल रहे हो।
बेच दी भाई, अब कहां से होगी, अब कहां है कि कार में, अब तो बाइक भी नहीं है।
हाँ।
सुनो कि, कि, कि कार बेचकर बाइक में भरवाया तेल, बेचकर बाइक दवाई करवाई है, बेचकर बाइक दवाई करवाई है। और हाय महंगाई, हाय महंगाई, तूने वाट ऐसी है लगाई, चार रोज पहले मैंने भैंस बेच खाई है।
आए आए, वाह वाह,
यादव निरहुआ संग मुस्लिम जमाली संग।
आहा आहा, वाह,
चलो तुमको वहां ले चलता हूँ। कहाँ?
आजमगढ़।
हाँ, मैं वो नाम लेना पसंद नहीं करता हूँ।
हाँ।
के यादव निरहुआ संग मुस्लिम जमाली संग, गड़बड़ाया सारा ढंग, हुड़दंग हो गया।
हाँ।
हाँ।
आपका गड़बड़ाया सारा ढंग, हुड़दंग हो गया।
हाँ।
और उपचुनाव इस बार फीका फीका ही रहा है।
हाँ।
उपचुनाव इस बार फीका फीका ही रहा, टोपी वाला लाल रंग बदरंग हो गया।
हाँ।
हाँ।
हाँ हाँ।
क्या सपा का वोटर भी सांप्रदायिक होने लगा।
अच्छा।
सपा का, क्योंकि वो उसके संग चले गए ना।
निरहुआ हम्म।
हाँ, सपा का वोटर भी सांप्रदायिक होने लगा। इस बार सेकुलर कुर्ता तंग हो गया।
अच्छा है।
ये इस बार सेकुलर कुर्ता तंग हो गया और पार्टी संगठन भंग से कुछ न होने वाला, लगता है जनता का मोह भंग हो गया।
सेकुलर। हम्म। वाह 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 वाह।
सुन लो तुम्हारी हालत क्या हुई है
लगता है जनता का मोह भंग हो गया। हाँ।
अच्छा।
कि उल्टे तुम कोई नाच नचा गया, अब की बार निरहुआ।
ये अच्छा है। उल्टा उल्टा तुमको।
हाँ, उल्टे तुमको नाच नचा गया। और देखो भाई मजे लेना, बात सही हो तो हाँ बड़े पार्टी वाले बनते हो।
मज़ा आएँगे।
उल्टे ही तुमको नाच नचा गया, अब की बार निरहुआ, और फुल बोतल का मजा ले गया है देसी का पौआ।
हाँ।
उनकी अमेठी गई थी, आपका आजमगढ़ चला गया।
देखिए, सवाल ये नहीं कि आजमगढ़ चला गया, आप भी अच्छी तरह जानते हो सरकार डबल इंजन की है, जहाँ पे लोकतंत्र के ऊपर में ठोको तंत्र, बेईमानी तंत्र, जिस तरह का सरकारी तंत्र का सर...
पब्लिक ने वोट नहीं दिया उनको।
मैं बात कर पब्लिक का, आप देखो आप किस तरह से इन्होंने इसका इस्तेमाल किया। पूरी सरकारें वहाँ पे लग गई, इनके सरकारी तंत्र लग गए, तब बड़ी मुश्किल से पाँच छः हज़ार ज़्यादा ला पाए जहाँ पूरी सरकार लगी हुई थी। और पूरी सरकार नहीं, दिल्ली की भी और राज्य की भी सरकारें, तब जाके बड़ी मुश्किल से आप चार पाँच हज़ार से जीत के आप कह रहे हो कि हम जीत गए, जीत गए, जीत गए, जीत गए। अगर ये चुनाव, अरे तो हम क्यों नहीं लगे नहीं, तभी तो पाँच मात्र चार पाँच।
आप तो लगे ही नहीं।
देखिए सवाल ये नहीं है, मैंने तो भारतीय जनता पार्टी से कभी नहीं पूछा कि आपके बड़े नेता क्यों नहीं आए। क्या मैंने पूछा नड्डा जी क्यों नहीं आए? मैंने पूछा कि गृह मंत्री जी क्यों नहीं आए? नहीं पूछा ना। ये हमेशा इनकी आदत है बीजेपी की, अपना तो कुछ नहीं है तो है ही नहीं कुछ, दूसरे के में झांकते रहते हैं, उनका क्या हुआ, वो क्यों नहीं आए, वो अरे अपना पहले सोचो। हमारे यहाँ हर समाजवादी पार्टी कार्यकर्ता कर्मठ है और दमदारी से चुनाव लड़ता है। बड़ी मुश्किल से आप अपने सारे तंत्र का इस्तेमाल करके पाँच हजार से जीते हैं।
ये मुंबई की कहावत है, गिरे फिर भी टांग ऊपर, इनकी टांग ऊपर ही रहेगी।
अखिलेश जी का मन क्या बोल रहा था उपचुनावों के परिणाम के बाद, तो मैं भदौरिया जी वो बताना चाहता हूं, सुनिएगा।
अच्छा।
कि ये सोच के दिल मेरा जोरों से धड़कता है, जो काम किए मैंने अगला ले उड़ता है।
ये इतिहास की बात हो रही है।
हम डूब गए चाचा, आजम खान साहब से बोल रहे हैं, हम डूब गए चाचा बाबा की सुनामी में, हमको पक्के वोटर का भी ना सहारा मिला,
हाय हाय
हमको पक्के वोटर का भी ना सहारा मिला। आजमगढ़ में आज वो, आजमगढ़ में आज वो नजारा ना मिला, नजारा ना मिला, वो जो छूटा था जमानत पर ना दोबारा मिला, वो जो छूटा था
हाय हाय।
अच्छा है।
जमानत पर ना दोबारा मिला।
इतनी हारों के बाद ऑडियंस, राहुल भैया का कॉन्फिडेंस देखो आप।
हारों के बाद।
बीजेपी की कोठरी,
अच्छा।
हम्म,
साथ देना, बीजेपी की कोठरी में उस पे रेल चला दूंगा, बीजेपी की कोठरी में उस पे रेल चला दूंगा, बीजेपी की कोठरी में उस पे रेल चला दूंगा, नमो नमो के पत्थर पे, अरे नमो नमो के पत्थर पे रागा रागा लिखवा दूंगा, नमो नमो के पत्थर पे।
हाय हाय।
अब आगे कह रहे हैं वो, आज गया महाराष्ट्र हाथ से, दया प्रभु की अगर रही, छत्तीसगढ़ और झारखंड संग राजस्थान गवा दूंगा, बीजेपी की कोठरी में उस पे रेल चला दूंगा।
हाँ,
अब सुनना, इसमें मजा आएगा और सुदीप भैया आपको भी आएगा।
स्वागत स्वागत।
गर मेरे भाषण तोड़ मोड़ के दुनिया को दिखलाओगे, गर मेरे भाषण तोड़ मोड़ के, अरे गर मेरे भाषण तोड़ मोड़ के दुनिया को दिखलाओगे, जेल में बैठे सिद्धू से, अरे जेल में बैठे सिद्धू से सारे भाषण मंगवा लूंगा, बीजेपी की कोठरी मैं उस पे रेल चला दूंगा।
अच्छा।
और कुछ दिन और सियासत वाला गेम अगर मैं हार गया, राहुल जी बोल रहे हैं,
अच्छा।
अच्छा।
कुछ दिन और सियासत वाला गेम अगर मैं हार गया, अपने घर को पबजी का ताली अब बजाना। कुछ दिन और सियासत वाला गेम अगर मैं हार गया, अपने घर को पबजी का संचालन केंद्र बना लूंगा, बीजेपी की कोठरी मैं उस पे रेल चला दूंगा। और सबसे बढ़िया लाइन अब आ रही है भाजपा, अगर जमीन सियासत वाली तुमने मेरी कब्जा की, अगर जमीन सियासत वाली तुमने मेरी कब्जा की, जीजा जी से कह करके सारी परचेज करा लूंगा, जीजा जी से कह करके सारी परचेज करा लूंगा।
हाँ।
और अभी तो कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ है राहुल जी का। कर्नाटक में नाटक मेरा अगर सफल जो हो बैठा, कर्नाटक में नाटक मेरा अगर सफल जो हो बैठा, खुद को ये दूर अप्पा से, हाँ अरे खुद को ये दूर अप्पा से अप्पा अप्पा बुलवा लूंगा, खुद को ये दूर अप्पा से अप्पा अप्पा बुलवा लूंगा।
ओए होए। बहुत अच्छे गौरव।
और आखिरी सुन लीजिए, खेल खेल में बीजेपी जो मुझ पर केस लगाती है,
बहुत अच्छे,
अच्छा।
खेल खेल में बीजेपी जो मुझ पर केस लगाती है, तो मैं भी फिर खेल खेल में अपनी बेल करा लूंगा, बीजेपी की कोठरी मैं उस पे रेल चला दूंगा।
बहुत अच्छे भैया।
तो ये आजकल कॉन्फिडेंस।
क्या रेल बहुत बढ़िया।
नहीं, कर्नाटक।